हेलो बच्चों, आज इस वीडियो में हम डाइजेस्टिव सिस्टम के बारे में पढ़ेंगे। मैंने डाइजेस्टिव सिस्टम से रिलेटेड वीडियो ऑलरेडी अपलोड किया हुआ है मेरे चैनल में, अगर आप चाहे तो उस वीडियो को भी देख सकते हैं। लेकिन इस वीडियो में मैं प्योरली हिंदी में आपको समझाने जा रही हूँ और मैं इसको जिस्ट में समझाऊंगी ताकि आपको ये वीडियो लेंदी भी ना लगे और समझ भी आप जल्दी से जाओ, ठीक है। इसीलिए मैंने कोशिश किया है कि मैं यहाँ हर चीज़ को in a form of flow chart में एक्सप्लेन कर सकूँ, ठीक है। तो आप इसे ध्यान से सुनिए। जो डाइजेशन होता है वो क्या होता है? Digestion is process of breaking down of food into the smaller components, okay, so that it can be absorbed by the body. इसका मतलब क्या है? डाइजेशन क्या है? एक ऐसा प्रोसेस है जिससे जो खाना हम लेते हैं उसको हम छोटे-छोटे टुकड़ों में बांट सके ताकि वो हमारे ब्लड स्ट्रीम ले सके और हमारे सेल तक पहुंचा सके। अगर वो खाना छोटा-छोटा हिस्सा में नहीं बटेंगे तो क्या होगा, वो हमारे ब्लड में फ्लोट नहीं हो पाएंगे। अगर वो ब्लड में फ्रीली फ्लोट नहीं हो पाएंगे तो वो सेल तक, डिफरेंट पार्ट ऑफ बॉडी तक भी नहीं पहुंच पाएंगे, ठीक है। इसीलिए फूड का ब्रेकडाउन होना ज़रूरी है। डाइजेशन क्या होता है ये तो आपने जान लिया है, राइट। तो डाइजेशन का जो स्टार्टिंग जो है वो कहाँ से होता है? डाइजेशन हमारे माउथ से स्टार्ट होता है, क्योंकि फूड हम कहाँ पे लेते हैं, वो हम अपने माउथ में लेते हैं, इसीलिए डाइजेशन भी हमारे माउथ से ही स्टार्ट होता है। तो यहाँ देखिए, डाइजेशन बिगिंस इन माउथ, ठीक है। सलाइवरी ग्लैंड क्या है? माउथ में हमारे एक ग्लैंड प्रेजेंट होते हैं इधर, उसे हम क्या कहते हैं? सलाइवरी ग्लैंड। सलाइवरी ग्लैंड क्या प्रोड्यूस करते हैं? वो प्रोड्यूस करते हैं सलाइवा। सलाइवा क्या है? सलाइवा एक लिक्विड है जो हमारे माउथ में फ्रीली फ्लोट करते हैं, ठीक है। और ये हमें फूड को च्यू करने में, फूड को वेट करने में, फूड को सॉफ्ट करने में हेल्प करते हैं। तो फंक्शन ऑफ सलाइवा क्या है? It helps to make the food wet, it helps to soften the food and it also help us to mix the food evenly, ठीक है। तो फूड अगर इवनली मिक्स हो जाते हैं, वेट हो जाते हैं, सॉफ्ट हो जाते हैं, तो क्या होता है, तो वो हमारे फूड पाइप से इजीली पास होके स्टोमक तक पहुंच पाएंगे। अगर वो हार्ड हुए, अगर वो वेट नहीं हुए, अगर वो सॉफ्ट नहीं हुए, तो क्या होगा कि हमारे जो फूड पाइप है वो जैसे हम फूड स्वॉलो करेंगे वैसे वो घिस जाएगा, ठीक है। तो हमें क्या होगा, इंटरनल इंजुरी होगा। इसीलिए ये सलाइवा हमें फूड को इवनली ब्रेक डाउन करने में हेल्प करते हैं। मोस्ट इंपॉर्टेंट रोल है हमारा एंजाइम सलाइवरी अमाइलेस का। सलाइवरी अमाइलेस क्या है? ये एक एंजाइम है जो सलाइवा में मिलता है। Saliva apart from wetting the food, softening the food and evenly mixing up food क्या करते हैं? सलाइवरी अमाइलेस एंजाइम कंटेन करते हैं। और ये एंजाइम क्या करता है? ये एंजाइम स्टार्च का ब्रेक डाउन करता है। स्टार्च क्या है? स्टार्च कार्बोहाइड्रेट है जो कि कॉम्प्लेक्स होते हैं, ठीक है। तो इसे ब्रेक डाउन करके क्या प्रोड्यूस होता है? सिंपल शुगर प्रोड्यूस होता है। मतलब अगर आपको क्वेश्चन मिलता है कि ऐसा कौन सा फूड कंपोनेंट है जिसका सबसे पहले ब्रेक डाउन स्टार्ट होता है, तो वो है carbohydrate in the form of starch is broken down in the first place in mouth, ठीक है। अब आते हैं जो हम फूड को स्वॉलो करते हैं। जो हम फूड को स्वॉलो करते हैं तो क्या होता है, एक फोर्स सा आता है, इजंट it. Food को आपने निगल लिया तो क्या हुआ, एक फोर्स सा प्रोड्यूस हुआ जिसके कारण वो अंदर चला गया, वो नीचे इसोफेगस से पास होगा। तो उस मूवमेंट को हम क्या बोलते हैं, उस मूवमेंट को हम बोलते हैं पेरिस्टाल्टिक मूवमेंट। पेरिस्टाल्टिक मूवमेंट क्या है? ये एक ऐसा फोर्स है जो फूड को फूड पाइप से स्टमक तक पहुंचने में हेल्प करता है, ठीक है। पेरिस्टाल्टिक मूवमेंट ऐसे नहीं होता कि जो मैंने फूड को डाला और वो नीचे स्टमक में जाके गिर गया, ऐसा नहीं होता। पेरिस्टाल्टिक मूवमेंट कैसे होता है, मैंने फूड को डाला और वो पाइप कस के घिस के नीचे फूड को ले जाता है, मतलब वो पाइप फूड को नीचे पुश करता है ऐसे, ठीक है। उसके बाद वो स्टमक में चला जाता है, ठीक है। ये क्यों होता है? क्योंकि जो फूड पाइप है वो क्या है, फ्लेक्सिबल है, वो रिजिड नहीं है। अगर रिजिड होता तो वो आसानी से घुस जाता, लेकिन वो इलास्टिक है, ठीक है, रबर की तरह है, इसीलिए वो खींच के फूड को नीचे ले जाता है। अगर वो फ्लेक्सिबल हुआ तो क्या होता, हम सो नहीं पाते, हम बेंड नहीं हो पाते, हम झुक नहीं पाते, इसीलिए हमारे फूड पाइप क्या है, इलास्टिक है, ठीक है। अब चलते हैं the next part, second step of digestion कहाँ होता है बच्चों? सेकंड स्टेप ऑफ डाइजेशन होता है हमारे स्टोमक में। स्टोमक में क्या ग्लैंड है? गैस्ट्रिक ग्लैंड है। माउथ में कौन सा ग्लैंड है? सलाइवरी ग्लैंड है, ठीक है। और जो गैस्ट्रिक ग्लैंड क्या तीन चीज़ प्रोड्यूस करता है? एचसीएल प्रोड्यूस करता है, पेप्सिन प्रोड्यूस करता है और म्यूकस प्रोड्यूस करता है, ठीक है। सलाइवरी ग्लैंड क्या क्या प्रोड्यूस करता है? सलाइवा प्रोड्यूस करता है और सलाइवरी अमाइलेस प्रोड्यूस करता है। दोनों का फंक्शन क्या है? सलाइवा फूड को वेट करता है और सलाइवरी अमाइलेस स्टार्च को ब्रेक डाउन करता है, इजंट it.
अब क्या है, HCl क्या करता है, एक एसिडिक एनवायरनमेंट क्रिएट करता है, जिसके कारण जो पेप्सिन एंजाइम है वो प्रोटीन को ब्रेक डाउन कर सकते हैं, ठीक है। अब आपको क्वेश्चन होगा, मैम आपने बोला पेप्सिन प्रोटीन को ब्रेक डाउन करता है, लेकिन HCl इसका कैसे मदद कर सकता है, इजंट it? क्योंकि पेप्सिन क्या है, पेप्सिन एक एसिडिक एंजाइम है, अगर उसे एसिडिक एनवायरनमेंट मिले तभी वो अच्छे से काम करेगा या रिएक्ट करेगा, नहीं तो वो अपना काम एफिशिएंटली नहीं कर पाएगा। Alright, that is the reason why क्या होता है, अगर HCl है हमारे स्टमक में तो पेप्सिन बहुत ही ज़्यादा एक्टिव होके प्रोटीन को ब्रेक डाउन कर पाएगा, ठीक है। लेकिन अगर आपको क्वेश्चन आता है कि क्या स्टमक में प्रोटीन का फाइनल ब्रेकडाउन होता है, तो आंसर होगा नो, क्योंकि प्रोटीन का फाइनल ब्रेकडाउन कहाँ पे होता है, वो होता है स्मॉल इंटेस्टाइन में with the help of enzyme trypsin, ठीक है। यहाँ पे तो first step of breakdown of protein occur होता है, क्योंकि प्रोटीन क्योंकि प्रोटीन के मॉलिक्यूल बहुत ही ज़्यादा बड़े होते हैं, ठीक है, बड़े बड़े, और यहाँ पे क्या होता है, पेप्सिन वो बड़े प्रोटीन को छोटा करता है, लेकिन उसे फाइनली पूरे स्मॉल कंस्टिट्यूएंट में ब्रेकडाउन नहीं कर पाता, ठीक है। इसीलिए the first step of the breakdown of protein कहाँ पे ऑकर होता है, वो होता है स्टमक में with the help of enzyme pepsin, ठीक है। मुंह में प्रोटीन का कोई ब्रेकडाउन नहीं होता, फैट्स का भी नहीं होता, माउथ में बस किस चीज़ का ब्रेकडाउन होता है, कार्बोहाइड्रेट्स का ब्रेकडाउन होता है, ना फैट्स का ना प्रोटीन का। प्रोटीन का ब्रेकडाउन कहाँ पे होता है, वो होता है स्टमक में, ठीक है। फैट्स का ब्रेकडाउन ना तो माउथ में होता है ना तो स्टमक में होता है, वो डायरेक्टली कहाँ पे होता है, स्मॉल इंटेस्टाइन में, ठीक है। और अब देखते हैं third step of digestion. Third step of digestion कहाँ पे ऑकर होते हैं, ये ऑकर होते हैं स्मॉल इंटेस्टाइन में, ठीक है। और स्मॉल इंटेस्टाइन में तीन तरह के सिक्रेशंस हमें मिलते हैं, वो क्या है, एक तो बाइल है, दूसरा तो पेनक्रियाटिक जूसेस है, और थर्ड है आपका इंटेस्टाइनल जूसेस, ठीक है। तो बाइल कहाँ से रिलीज होता है, बाइल रिलीज होता है लीवर से। लीवर से रिलीज होके ये स्टोर कहाँ पे होता है, ये स्टोर होता है गल ब्लैडर में। और कहाँ से ये स्मॉल इंटेस्टाइन में जाता है, with the help of bile duct ये स्मॉल इंटेस्टाइन में फाइनली गिरता है, ठीक है। इसका मतलब लीवर से गल ब्लैडर, गल ब्लैडर से बाइल डक्ट, बाइल डक्ट से स्मॉल इंटेस्टाइन, ठीक है।
और पैनक्रियाटिक जूस, पैनक्रियाटिक जूस कौन प्रोड्यूस करता है? वो प्रोड्यूस करता है पैनक्रियास, ठीक है। और इस जूस में क्या होते हैं? इस जूस में डिफरेंट काइंड ऑफ एंजाइम्स होते हैं। तो अगर आपको क्वेश्चन मिले कि कौन सा ऐसा सिक्रेशन है जिसमें सबसे ज़्यादा एंजाइम्स होते हैं, तो आपका आंसर होगा पैनक्रियाटिक जूसेस, ठीक है। सबसे ज़्यादा एंजाइम हमें पैनक्रियाटिक जूसेस में मिलते हैं, लेकिन आपके सिलेबस में आपको बस पढ़ना है दो टाइप ऑफ एंजाइम जो हमें पैनक्रियाटिक जूसेस में मिलते हैं। हायर क्लासेस में आप और एंजाइम्स के नाम भी पढ़ोगे, ठीक है। और आप देखिए intestinal juice, at the end क्या आया? इंटेस्टाइनल जूस। इसका उतना कोई खास फंक्शन आपको नहीं पढ़ना है, बस आपको इतना याद रखना है कि इंटेस्टाइनल जूस भी हमें डिफरेंट फूड कंपोनेंट को ब्रेकडाउन में हेल्प करते हैं, ठीक है। उससे ज़्यादा कुछ भी याद नहीं रखना इसका। और चलते हैं द फंक्शन ऑफ बाइल. अब देखते हैं कि बाइल का ऐसा क्या फंक्शन है कि हम उसे इतना इम्पोर्टेंस दे के पढ़ रहे हैं, ठीक है। बाइल सॉल्ट क्या करता है? Emulsification of fats globules. Emulsification of fats globules का मतलब क्या है बच्चों? जो बड़े-बड़े फैट्स होते हैं, ठीक है, उसे बाइल क्या करते हैं? छोटे बना देते हैं। हेल्प ऑफ द बाइल वो बड़े-बड़े जो फैट्स होते हैं वो पिघल जाते हैं, ठीक है। ये दूसरा इंपॉर्टेंस क्या है इसका? ये अल्कलाइन इन्वायरमेंट क्रिएट करते हैं टू न्यूट्रलाइज फूड। इसका मतलब क्या है? जो फूड स्टोमक से इंटेस्टाइन में आते हैं वो फूड कैसे होते हैं? वो एसिडिक होते हैं, क्योंकि स्टोमक में क्या था? एचसीएल था। इसका मतलब हमारा फूड एसिडिक है। तो अगर वो फूड स्मॉल इंटेस्टाइन में चला जाता है तो क्या होगा? स्मॉल इंटेस्टाइन को भी वो बर्न कर सकता है। स्टोमक में क्या था? स्टोमक में तो म्यूकस था जो स्टोमक के लाइनिंग को, इनर लाइनिंग को एचसीएल से प्रोटेक्ट कर रहा था, लेकिन हमारे इंटेस्टाइन में ऐसा कुछ नहीं है, जिसके कारण इंटेस्टाइन के जो वॉल है वो क्या हो सकते हैं? वो बर्न हो सकते हैं हाईली एसिडिक फूड से। तो बाइल क्या करते हैं? बाइल वो फूड के साथ रिएक्ट करते हैं और एसिड प्लस बेस क्या देते हैं हमें? Salt plus water, that is neutralization reaction होता है, जिसके कारण हमारा फूड न्यूट्रल हो जाता है, ठीक है। और apart from the bile, pancreatic juice भी अल्कलाइन सिक्रेशन पोर करते हैं और वो भी फूड को न्यूट्रलाइज करने में हेल्प करते हैं, ठीक है। मोस्ट इंपॉर्टेंट थिंग क्या हो जाता है बच्चों, यहाँ पे मोस्ट इंपॉर्टेंट थिंग है जो पेनक्रियाटिक जूस में जो दो एंजाइम प्रेजेंट होते हैं। फर्स्ट एंजाइम क्या है आपका? ट्रिप्सिन है, और दूसरा एंजाइम क्या है आपका? लाइपेस। ट्रिप्सिन क्या करता है? Break down protein to amino acids, और लाइपेस क्या करता है? Breaks down fats to fatty acid and glycerol. Amino acid होता है बच्चों, वो प्रोटीन का सबसे प्रिकर्सर कंपोनेंट होता है। मतलब जैसे सेल से हमारे बॉडी बनते हैं, वैसे ही अमाइनो एसिड से प्रोटीन बनते हैं। मतलब अगर आप प्रोटीन को ब्रेक डाउन करते हो तो वो फाइनली जाके क्या बनेगा? वो फाइनली जाके बनेगा अमाइनो एसिड। इसका मतलब क्या है? हमारा प्रोटीन कंप्लीटली ब्रेक डाउन हो गया अब, ठीक है। फैट्स देखिए, फैट्स भी फैटी एसिड और ग्लिसरॉल में ब्रेक डाउन होता है और फैटी एसिड और ग्लिसरॉल भी फैट्स के सबसे प्रिकर्सर कंपोनेंट है। इससे छोटे कंपोनेंट में वो ब्रेक नहीं हो सकते, मतलब फाइनल ब्रेकडाउन ऑफ फैट्स भी हमें हो गया है, ठीक है। स्मॉल इंटेस्टाइन है, वहाँ पे हमें फाइनल ब्रेकडाउन ऑफ प्रोटीन भी हो जाते हैं, फैट्स भी हो जाते हैं और कार्बोहाइड्रेट्स जो है वो तो माउथ से ही हमारे ब्रेकडाउन होते चले आ रहे हैं, इजंट it. मतलब अगर प्रोटीन और फैट्स ब्रेकडाउन हो सकते हैं, मतलब कार-, मतलब कार्बोहाइड्रेट्स तो इसके दौरान कहीं पर भी ब्रेक हो चुके हैं ऑलरेडी, ठीक है। तो फाइनली अगर आपको क्वेश्चन मिलता है बच्चों कि कार्बोहाइड्रेट फाइनली किस चीज़ में ब्रेक होते हैं, वो ब्रेक होते हैं ग्लूकोज में। प्रोटीन का फाइनली ब्रेक डाउन होके वो क्या बनते हैं, वो बनते हैं अमाइनो एसिड्स, और फैट्स का फाइनल ब्रेक डाउन होके वो क्या बनते हैं, वो बनते हैं फैटी एसिड्स एंड ग्लिसरॉल, ठीक है। इसके बाद क्या होता है, जो स्मॉल इंटेस्टाइन में क्या होते हैं हमारे विली, ठीक है। विली जो होते हैं स्मॉल इंटेस्टाइन में वो क्या करते हैं, वो जो फूड पार्टिकल्स है, ये जो अमाइनो एसिड है, ग्लूकोज है, फैटी एसिड और ग्लिसरॉल है, उन्हें क्या करते हैं, एब्जॉर्ब करते हैं। एब्जॉर्ब करके उन्हें कहाँ तक पहुँचाते हैं, ब्लड में। ये देखिए जो मैं विली बना रही हूँ यहाँ पे, देखिए ये स्मॉल इंटेस्टाइन है, ठीक है। तो स्मॉल इंटेस्टाइन की इनर वॉल में क्या है, ऐसे type of finger like projections है, इसे हम क्या कहते हैं, विली कहते हैं। और इसका फंक्शन क्या है, ये surface area of absorption increase करते हैं, ठीक है। यहाँ देखिए ये हमारे हुए फूड कंपोनेंट, ठीक है। तो क्या करेंगे, ये एब्जॉर्ब करेंगे, कहीं से भी, यहाँ से भी, यहाँ से भी, कहीं से भी ये एब्जॉर्ब हो जाएंगे। मतलब ये क्या करते हैं, ज़्यादा से ज़्यादा एक बार में एब्जॉर्ब हो जाए उसे मेक श्योर करते हैं। अगर विली नहीं होता तो क्या होता, डायरेक्टली ये जो फूड कंपोनेंट है ऐसे करके ब्रेक डाउन होता। मतलब यहाँ देखिए कितना कम हो रहा है, लेकिन इस केस में देखिए होल बॉ यहाँ पर से भी, यहाँ से भी, यहाँ से भी, यहाँ से भी, यहाँ से भी, हर जगह से आपका एब्जॉर्प्शन पॉसिबल है। मतलब यहाँ देखिए आप, यहाँ पे कितने ज़्यादा फूड पार्टिकल एक बार में एब्जॉर्ब हो सकते हैं, लेकिन यहाँ पे एक बार में बहुत कम फूड पार्टिकल एब्जॉर्ब हो पाएंगे। इसके कारण जो विली होता है वो क्या करते हैं, surface area of absorption increase करते हैं, ठीक है। Finally after everything has been absorbed, food से सब कुछ एब्जॉर्ब हो जाने के बाद, सब कुछ ब्रेक डाउन हो जाने के बाद जो सॉलिड पार्ट ऑफ फूड है वो कहाँ पे स्टोर होते हैं, वो स्टोर होते हैं लार्ज इंटेस्टाइन में, ठीक है। कौन से पार्ट ऑफ लार्ज इंटेस्टाइन में वो स्टोर होते हैं, वो स्टोर होते हैं रेक्टम में, ऑल राइट। और लार्ज इंटेस्टाइन का फंक्शन क्या है, लार्ज इंटेस्टाइन जो एक्स्ट्रा वाटर होते हैं वो फूड में उसे एब्जॉर्ब करते हैं ताकि जो हमारा वेस्ट निकलता है वो सॉलिड फॉर्म में निकले। ठीक है, हम एक्सक्रीट कहाँ से करते हैं? तो फाइनली हम एक्सक्रीट करते हैं एनस से। ठीक है, एनस में क्या होता है? एनल स्पिंचर होता है। क्या होता है? स्पिंचर एक सर्कुलर मसल्स होता है जो क्या कर सकता है, जो रोटेट कर सकता है और वो खुल भी सकता है, बंद भी हो सकता है। जो सॉलिड वेस्ट रिलीज होता है वो कहाँ से रिलीज होता है? वो रिलीज होता है एनस से। एनस में क्या होता है? एनस में होता है एनल स्पिंचर जो कभी भी क्लोज या ओपन हो सकते हैं। जब हमें बाथरूम जाने की इंटेंसिटी होता है तो क्या होता है कि वो एनल स्पिंचर ओपन हो जाते हैं और जब हम नॉर्मली अपने डे टू डे एक्टिविटी करते हैं तब वो क्लोज रहता है। ठीक है, ये मैकेनिज्म ऑटोमेटिकली हो जाता है। ठीक है, देख सकते हो। और नेक्स्ट वीडियो में हम रेस्पिरेशन के बारे में पढ़ेंगे। Till then stay safe, stay tune, keep learning and don't forget to subscribe my channel. Thank you so much.